जय हिंद साथियों, गांव में शहीद के अंतिम संस्कार की तैयारियां, अभी तक माता-पिता को नहीं दी बेटे के शहादत की खबर। रोडू गांव के जवान मुकेश कुमार के शहीद होने की सूचना मिलने के बाद गांव और गांव के आसपास के क्षेत्र में गमी माहौल हो गया। सोमवार यानी कि आज शहीद का अंतिम संस्कार पैतृक गांव में किया जाएगा। वहीं गांव के लोग शमशान की भूमि सहित आम रास्तों की सफाई में जुटे हुए हैं। परिवार में अभी तक माता-पिता को इस बात का पता नहीं है कि उनका बेटा मुकेश कुमार शहीद हो चुका है। एक नाम के दो दोस्त एक साथ की आर्मी ज्वाइन। मुकेश कुमार के दोस्त मुकेश ने बताया कि हम दोनों ने एक साथ आर्मी ज्वाइन की थी। 8 सितंबर 2018 को हमारा रिजल्ट आया था, जिस जिसके बाद मुझे दिल्ली और मुकेश कुमार को हैदराबाद तैनात किया गया। इसके बाद रोजाना हमारी बात होती थी। वहां पर नेटवर्क कम था तो मुकेश मुझे वायरलेस मैसेज भेजता था। 18 नवंबर को मैंने मैसेज किया लेकिन कोई रिप्लाई नहीं आया, जिसके बाद पता चला कि वहां पर हिमस्खलन हो गया है, जिसमें मुकेश कुमार सहित तीन जवान शहीद हो गए हैं। जवान के सम्मान में निकाली जाएगी तिरंगा यात्रा। साथियों बता दें कि देशभक्ति गीतों और भारत माता के जयकारों के साथ शहीद जवान मुकेश कुमार का काफिला देशभक्ति गीतों और भारत माता के जयकारों के साथ गांव पहुंचेगा, जहां शहीद जवान मुकेश कुमार का राष्ट्रीय सम्मान के साथ में उनके गांव में अंतिम संस्कार किया जाएगा। वहीं गांव और गांव के आसपास के क्षेत्र के लोग भारी संख्या में शहीद जवान को अंतिम विदाई देने पहुंचे, जहां हाथों में तिरंगा लेकर देशभक्ति के गगनभेदी नारों से आसमान गुंजायमान हो गया। भारत माता के वीर सपूत शहीद जवान मुकेश कुमार सर को उनकी सेवाओं के लिए सत सत नमन करता हूं। वहीं उनके वीर परिवार के लिए गहरी संवेदना प्रकट करता हूं।